दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि payyourselffirst का नियम क्या होता है? ये बेहद आसान तरीका है पैसे बचाने का। payyourselffirst में सबसे ज़रूरी बात है कि बचत या इन्वेस्टमेंट के अमाउंट को एक बिल की तरह ट्रीट कीजिए और किसी भी दूसरे बिल से पहले इसका भुगतान कीजिए। डिजिटल बैंकिंग के दौर में ऐसा करना बहुत आसान है। आप अकाउंट की सिस्टम में जाकर सिस्टमैटिक मंथली ट्रांसफ़र का ऑप्शन चुन सकते हैं। इस तरह आपकी बचत अपने आप होने लगेगी। इसके बाद जो पैसे बचे उससे बाकी खर्च चलाए। पैसे कम पड़े तो दो तरीके आपके पास है, इनकम बढ़ाएं या खर्च कम कीजिए, लेकिन बचत के लक्ष्य को न बदलिए। इस नियम को payyourselffirst इसलिए कहते हैं क्योंकि आपने जो बचाया वही आपने कमाया। कहते हैं जिसका खर्च कम उसी की जीत है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।